अब तक हमने देखा कि जब हम एंकर एलिमेंट यूज़ करते हैं, यानी कोई हाइपरलिंक बनाते हैं, तो एक href attribute तो यूज़ करते ही करते हैं, पर इसके अलावा कुछ और Attributes भी हैं जिसे हम यूज़ कर सकते हैं। इनमें से एक एट्रीब्यूट है टारगेट एट्रीब्यूट। इसका हम यूज़ कब करते हैं ये हम देख लेते हैं। जो एक जनरल डिफ़ॉल्ट बिहेवियर होता है जब हम लिंक को ओपन करते हैं, आपने कोई एंकर एलिमेंट बनाया, कोई हाइपरलिंक बनाया, उसको जब कोई क्लिक करेगा तो जो नया पेज खुलता है तो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर ये है कि वो उसी विंडो या, या उसी टैब में खुल जाता है। पर इससे ये होता है, मान लीजिए आपने किसी एक्सटर्नल वेबसाइट का पेज आपने अपने लिंक में दिया था, कोई बंदा उसे क्लिक करेगा और आपकी वेबसाइट बंद हो जाएगी और दूसरी वेबसाइट खुल जाएगी। पर आप ये नहीं चाहते, आप नहीं चाहते कि कोई यूज़र आपकी वेबसाइट से जाए। तो ऐसे में आप क्या करेंगे कि आप चाहेंगे कि एक नया विंडो खुले, एक नया टैब खुले और वो जो लिंक में जो वेबसाइट है वो उस नए विंडो में दिखाई दे, नए टैब में दिखाई दे। जनरली हम यही करते हैं कि हमारे जो इंटरनल पेजेस होते हैं, अगर आपका लिंक इंटरनल है यानी अपनी ही वेबसाइट का कोई पेज खोल रहा है, तो हम उसको उसी पेज में खोल देते हैं, उसी विंडो में। पर अगर आप कोई पेज खोल रहे हो किसी और की वेबसाइट का, तो आप यानी एक्सटर्नल लिंक है, तो आप उसको चाहेंगे एक नई विंडो या नई टैब में वो खुले। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं टारगेट एट्रीब्यूट का, और इस टारगेट एट्रीब्यूट की वैल्यू हम देते हैं अंडरस्कोर ब्लैंक। फॉर एग्जांपल, हमने लास्ट लेक्चर में एक हाइपरलिंक बनाया था जहां मोजिला की हमने एक पेज ओपन किया था। हम चाहते हैं कि ये पेज एक नए विंडो या नए टैब में ओपन हो, तो हम क्या करेंगे, एक एट्रीब्यूट देंगे, टारगेट एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे और इसकी वैल्यू देंगे अंडरस्कोर ब्लैंक। तो अब आप इसको देखोगे तो एक नए विंडो में, नए टैब में ओपन होगा आपका पेज, आपका जो ओरिजिनल पेज है वो बंद नहीं होगा। बाय डिफ़ॉल्ट इस टारगेट एट्रीब्यूट की वैल्यू अंडरस्कोर सेल्फ होती है, यानी जो पेज है वो बंद हो जाएगा, उसी विंडो में, उसी टैब में नया पेज खुलता है। यहाँ पे आप इसको अगर अंडरस्कोर ब्लैंक कर देते हैं तो इसका जो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है। इस Hyperlink Attributes फाइल में बॉडी एलिमेंट के अंदर मैंने दो हाइपरलिंक क्रिएट किए हैं। इसमें जो पहला हाइपरलिंक है ये एक एक्सटर्नल वेबसाइट के पेज को खोल रहा है, दोनों ही लिंक उसी वेबसाइट के पेज को खोल रहे हैं, पर पहले लिंक में मैंने कोई टारगेट एट्रीब्यूट यूज़ नहीं किया है, यानी टारगेट एट्रीब्यूट की डिफ़ॉल्ट वैल्यू अंडरस्कोर सेल्फ होगी, यानी वो उसी टैब में खुलेगा जिसमें वो लिंक है, जिसमें वो पेज ऑलरेडी है। पर दूसरे हाइपरलिंक में मैंने टारगेट एट्रीब्यूट यूज़ किया है, उसकी वैल्यू को मैंने अंडरस्कोर ब्लैंक दिया है। तो यहाँ पर ये होगा कि जब मैं सेकंड हाइपरलिंक को क्लिक करूँगा तो मेरा जो डेस्टिनेशन वेब पेज है, ये जो पेज मैंने दिया है href के अंदर, ये एक नए विंडो में, नए टैब में खुलेगा। इसको देखते हैं प्रैक्टिकली।
इसको मैंने यहाँ पर बी आर एलिमेंट दे दिया है ताकि मेरे जो दोनों हाइपरलिंक्स हैं ये सेपरेट लाइन में दिखाई दें। पहला जो मेरा हाइपरलिंक है इसको मैं क्लिक करता हूँ अगर, तो मेरे पेज को ये उसी पेज पे खोल रहा है जिस पेज पे मैं ऑलरेडी हूँ। यानी एक मैंने एक्सटर्नल वेबसाइट का लिंक दिया था और उसी पेज पे खुलने से ये हुआ, उसी टैब में खुलने से ये मेरा दिक्कत हुई है कि मेरी वेबसाइट ही बंद हो गई। जो यूज़र है मेरी वेबसाइट से ही मैंने भगा दिया। तो ये हमें नहीं करना होता है। अगर इंटरनल कोई लिंक है तो ठीक है, अगर किसी एक्सटर्नल वेबसाइट का आप लिंक देते हैं तो आप ये ना करके आप क्या करेंगे, आप एक टारगेट Attributes यूज़ करेंगे और उसका वैल्यू देंगे अंडरस्कोर ब्लैंक, जैसा मैंने सेकंड हाइपरलिंक में किया है। अगर मैं सेकंड हाइपरलिंक को क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे कि एक नया टैब खुला और जो हमारी एक्सटर्नल वेबसाइट है वो दूसरे टैब में खुली है, ना कि हमारे टैब में। हम तो हमारा जो यूज़र है वो हमारी वेबसाइट से बाहर नहीं गया। एक और इंपॉर्टेंट Attributes जो हम यूज़ करते हैं वो है रिलेशनशिप Attributes. ये Attributes हम तब यूज़ करते हैं जब हम रिलेशन बताना चाहते हैं अपने करंट डॉक्यूमेंट का, यानी जिस डॉक्यूमेंट में, जिस वेब पेज पे हमारा हाइपरलिंक है और उस पेज का, उस डॉक्यूमेंट का जिसको वो हाइपरलिंक खोलता है, तो उन दोनों के बीच क्या रिलेशन है ये डिनोट करने के लिए हम रेल Attributes का यूज़ कर सकते हैं। ये कई सारी वैल्यूज़ अटेन कर सकता है। फॉर एग्जांपल कॉपीराइट वैल्यू, अगर हमें दिखाना है कि फॉर एग्जांपल आपने एक पेज बनाया टर्म्स ऑफ यूज़ का अपनी वेबसाइट में और एच रेफ में आपने उस पेज का एड्रेस दिया, ये एक रिलेटिव एड्रेस है, रिलेटिव पाथ है, तो आप बता सकते हैं कि ये जो पेज है ये हमारे कॉपीराइट से रिलेटेड है, तो इसको यहाँ पे आपने दर्शा दिया यूजिंग द रिलेशनशिप Attribute. इसके अलावा आप रेल Attributes में नो फॉलो वैल्यू भी डाल सकते हैं। जैसे कि हमने डब्ल्यू थ्री स्कूल्स की वेबसाइट खोलनी है, हमारा जो लिंक है ये हाइपर लिंक है हमारा, इसको जब क्लिक करेगा बंदा तो ये एंकर टेक्स्ट है, इस पर जब क्लिक करेगा यूज़र तो वो इस डब्ल्यू थ्री स्कूल्स की वेबसाइट पर चला जाएगा और ये पेज खुलेगा उस वेबसाइट का, ये वाला पेज। पर हम नहीं चाहते कि हमारा जो एस ई ओ जूस है, जब हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि जब हम लिंक करते हैं, हमारी वेबसाइट पे कोई लिंक पड़ा है, तो हमारा एस ई ओ यानी हमारी वेबसाइट अगर अच्छा करती है गूगल सर्च रिजल्ट्स में, तो उसका इम्पैक्ट, उसका जो जूस होता है, उसका फ़ायदा होता है, वो उन वेबसाइट्स को भी मिलता है जो हमारी वेबसाइट में जिनके लिंक पड़े हुए हैं। तो ये लिंक हमने अगर अपनी वेबसाइट पर डाल रखा है और हमारी वेबसाइट अच्छा करती है एस ई ओ में, तो इन लिंक्स को भी फ़ायदा मिलेगा, इन वेबसाइट को भी फ़ायदा मिलेगा। इसीलिए आप देखेंगे कि बहुत से यूज़र जगह जगह जाके अपनी वेबसाइट का लिंक डालते हैं। तो उससे क्या होता है, आप अगर अच्छी वेबसाइट पे आपका लिंक है पड़ा हुआ, तो इसी को बैक लिंक जब हम एस ई ओ करेंगे तो बैक लिंक बनाना क्रिएट करते हैं हम, तो वो इसीलिए किया जाता है ताकि अगर अच्छी ऑथेंटिक वेबसाइट पे आपका वेबसाइट का, आपके पेजेस का लिंक पड़ा है तो आपको एसईओ में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। पर आप नहीं चाहते कि आपके आकर कोई बंदा अपना लिंक डाले और स्पैम क्रिएट करे, तो आप क्या करिएगा, आप रेल एट्रीब्यूट के अंदर उसकी वैल्यू नो फॉलो कर दीजिएगा। जब नो फॉलो आप वैल्यू यूज़ करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपने किसी ने आप कमेंट डाला भी तो उसको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा एसईओ का। यानी जो स्पाइडर्स होंगे सर्च इंजन्स के, वो कोई एडिशनल वेट या रैंकिंग में फ़ायदा नहीं देंगे उस डेस्टिनेशन को जो उस हाइपरलिंक के अंदर है। ये चीज़ बहुत जनरली यूज़ होती है। बहुत सी वेबसाइट में कमेंट सेक्शन में आप देखेंगे कि उन्होंने नो फॉलो किया होता है। इवन यूट्यूब में भी नो फॉलो होता है, रेडिट में भी बाय डिफ़ॉल्ट नो फॉलो होता है। जो इसका बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो होती है do follow. अगर आप चाहते हैं कि ऐसा ना हो कि एसईओ जूस आपका किसी और वेबसाइट पे ना जाए जहाँ आप नहीं चाहते, तो आप इसको एक्सप्लिसिटली आपको मेंशन करना पड़ेगा, रेल एट्रीब्यूट में नो फॉलो आपको ये चीज़ डालनी पड़ेगी, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये do follow ही होता है। यहाँ मैंने बॉडी एलिमेंट के अंदर एक पैराग्राफ एलिमेंट यूज़ किया है, जिसके अंदर मेरा एक लाइन है। उस लाइन के अंदर ही मैंने एक एंकर एलिमेंट यानी एक हाइपर लिंक क्रिएट किया है। क्योंकि हाइपर लिंक इनलाइन एलिमेंट होता है तो मैं एक पैराग्राफ के अंदर उसको यूज़ आराम से कर सकता हूँ, उससे लाइन ब्रेक नहीं होगी। ये जो पार्ट है ये एंकर टेक्स्ट है जो दिखाई देगा एंड यूज़र को। तो ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा टेक्स्ट ही हाइपरलिंक के अंदर डालो, आप ऐसे भी कर सकते हो। ये वाला पार्ट जो है मेरे टेक्स्ट का वो हाइपरलिंक से बाहर है और ये जो पार्ट है ये हाइपरलिंक के अंदर है। इसको मैं अगर डिस्प्ले देखूँ ब्राउज़र में तो ऐसे दिखाई देगा। रीड मोर अबाउट, ये सिंपल टेक्स्ट है पैराग्राफ के अंदर, और ये जो पार्ट है ये एंकर टेक्स्ट है मेरा, लिंक्स वाला जो पार्ट है ये एंकर टेक्स्ट है। इसको क्लिक करेंगे तो वो इस डेस्टिनेशन पर जाएगा जो मैंने एच एच रेफ के अंदर दे रखी है इस वेबसाइट पे। पर क्योंकि मैंने एट्रीब्यूट जो यूज़ किया रिलेशनशिप का, उसकी वैल्यू मैंने नो फॉलो कर रखी है, इस वजह से जो ये जो वेबसाइट है, एक्सटर्नल वेबसाइट जो है, इसको मेरी वेबसाइट से कोई एसईओ जूस नहीं मिलेगा। यानी कि मेरी वेबसाइट की जो रैंक है उसका कोई फ़ायदा इस वेबसाइट को नहीं होगा, क्योंकि मैंने इस इसका जो रिलेशनशिप एट्रीब्यूट है उसको मैंने उसकी वैल्यू नो फॉलो कर रखी है। अगर मैं ये ना करता, ये चीज़ मैं हटा दूँ, तो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू do follow होती है। जब हम ऑन पेज एसईओ करेंगे डिजिटल मार्केटिंग में तो इस रिलेशनशिप एट्रीब्यूट का हम काफ़ी यूज़ करते हैं। वहाँ पे आप नो फॉलो, do follow इसका काफ़ी यूज़ करोगे। पर एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि ये जो एट्रीब्यूट है और इसकी जो वैल्यू है, इसका मेन यूज़ होता है सर्च इंजन्स के द्वारा, यानी उनके स्पाइडर जो हमारे वेब पेज पे आते हैं वो इसका यूज़ करते हैं। ये एंड यूज़र के लिए इसका कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि ये डिस्प्ले नहीं होता है। आप देखेंगे अपने पेज पे तो आप पाएंगे कि ये जो वैल्यू है नो फॉलो, ये एज सच कहीं डिस्प्ले नहीं हो रही है, ये सिर्फ और सिर्फ सर्च इंजन्स के यूज़ के लिए होता है।
हम अपने रिलेशनशिप एट्रीब्यूट को और भी बहुत सारी वैल्यूज़ असाइन कर सकते हैं। आप इस वेबसाइट पे जाकर चेक कर सकते हैं माइक्रोफॉर्मेट्स डॉट ऑर्ग की इस पेज पे वो सारे जो वैल्यूज़ आप असाइन कर सकते हो अपने रिलेशनशिप एट्रीब्यूट को, वो लिस्टेड है इन ए टेबल। आप इस टेबल में देखेंगे तो आपको कॉपीराइट वैल्यू यहाँ पे दिख रही है जो हमने देखी थी स्लाइड में। साथ ही साथ आपको नो फॉलो वैल्यू भी दिख रही है जो हमने देखा स्लाइड में। आप बाकी वैल्यूज़ भी चेकआउट कर सकते हैं इस पेज पे जाके। आपने कई बार देखा होगा कि जब आप किसी लिंक के ऊपर होवर करते हैं, अपने माउस को लेके जाते हैं, तो एक नया बॉक्स खुलता है छोटा सा, जो बताता है, एक डिस्क्रिप्शन देता है बेसिक सा कि ये जो लिंक है वो कहाँ खुलता है या उसके बारे में कुछ बताता है। तो इस चीज़ के लिए हम टाइटल एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं और जो बॉक्स खुलता है उसे हम टूल टिप बोलते हैं। तो इसको देख लेते हैं। जो टाइटल एट्रीब्यूट है वो यूज़ होता है एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रदान करने के लिए किसी भी एलिमेंट के लिए, और किसी लिंक में भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। और जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है उसे टूल टिप टेक्स्ट बोलते हैं। ऐसे करके एक टेक्स्ट खुल जाएगा, एक बॉक्स खुलेगा जिसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये हमारा हाइपरलिंक है, ये हमारा एंकर टेक्स्ट है जो विजिबल होगा यूज़र को, जिसको वो क्लिक करेगा, ये अंडरलाइन रहेगा वेब ब्राउज़र में। ये हमारा एच रेफ एट्रीब्यूट है और ये उसकी वैल्यू है, यानी ये जो वेबसाइट है, ये वाला जो पेज है, ये हम खोलेंगे जब इस लिंक को कोई बंदा क्लिक करेगा। यहाँ पर मैंने टाइटल एट्रीब्यूट यूज़ किया है, यानी कि जब कोई बंदा उस हाइपरलिंक के ऊपर होवर करेगा, यानी अपने कर्सर को लेके जाएगा, तो एक बॉक्स खुलेगा, ऐसे करके एक बॉक्स खुलेगा लिंक के बगल में। ये लिंक है हमारा, मान लीजिए यहाँ पे हमारा लिंक है, उसके बगल में एक बॉक्स खुल जाएगा और उसके अंदर ये लिखा होगा जो हमने टाइटल एट्रीब्यूट के अंदर जो वैल्यू दी है, ये चीज़ ऐसे लिख के आएगी, राइट। तो आप कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं यूज़र को अपने लिंक के बारे में, तो एक अच्छी प्रैक्टिस है आप टूल टिप यूज़ कर सकते हैं ताकि यूज़र और जान पाए कि क्या उसे वो लिंक क्लिक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। यहाँ इस हाइपरलिंक के अंदर मैंने एक टाइटल एट्रीब्यूट यूज़ किया है और उसकी जो वैल्यू है, ये वैल्यू जब कोई बंदा मेरे लिंक के ऊपर होवर करेगा अपने माउस को, तो एक टूल टिप बॉक्स खुलेगा और उसके अंदर ये जो टेक्स्ट है ये दिखाई देगा। ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रदान करेगा उस यूज़र को मेरे लिंक के बारे में, जिसको देख के वो यूज़र डिसाइड, डिसाइड कर सकता है कि उसे वो लिंक पे क्लिक करना है या नहीं करना है। आप यहाँ पर वी एस कोड में भी देख सकते हो, जैसे मैं इस, या इसके ऊपर होवर करता हूँ माउस को तो एक बॉक्स सा खुला, यहाँ पर मैंने होवर किया माउस को तो एक बॉक्स खुल रहा है। तो इसी तरह का बॉक्स हमारे वेब ब्राउज़र में खुलेगा। इसको देखते हैं कैसा दिखता है ये। तो ये हमारा एंकर टेक्स्ट है जो हमने यहाँ पर दिया है, विजिट our H T M L tutorial. और इस हाइपर लिंक के ऊपर जब मैं होवर करूँगा अपने माउस को, तो एक तो ये मेरा एरो जो है ये एक हैंड के सिंबल में चेंज हो जाएगा और एक टूल टिप बॉक्स बनेगा। ये जो बॉक्स देख रहे हो आप जिसमें लिखा है H T M L course, ये जो बॉक्स है ये बॉक्स मेरा बन रहा है बिकॉज़ मैंने टाइटल एट्रीब्यूट का यूज़ किया है और इसके अंदर जो वैल्यू है HTML कोर्स, वही वो वैल्यू दिखाएगा उस टूल टिप बॉक्स के अंदर। तो ये एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रदान कर रहा है यूज़र को मेरे लिंक के बारे में कि जब आप इस लिंक पे जाओगे तो एक HTML का कोर्स आपको मिलेगा।